किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं की फसल में गुल्ली डंडे की दवा कब और कैसे डालें और गुल्ली डंडे की दवा में कौन कौन सी दवा मिलाकर डाल सकते हैं और गेहूं की फसल में pahela पानी लगाने से पहले गुल्ली डंडे की दवा कौन कौन सी डालनी चाहिए और पानी लगाने के बाद कौन कौन सी डालनी चाहिए। इसके अलावा हमें गुल्ली डंडे को छोड़कर बाकी सारे खरपतवार को नियंत्रित करने के लिए कौन कौन सी दवा का प्रयोग करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। तो किसान भाइयों, वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको गेहूं की फसल में खरपतवार नाशक दवा के बारे में अच्छे से जानकारी मिल जाए। तो इसी वीडियो में खरपतवार नाशक दवा के बारे में डिटेल में बात करेंगे और उससे पहले जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम बात करेंगे हमें अपनी गेहूं की फसल में pahela पानी लगाने के बाद कौन कौन से खरपतवार नाशक दवा का प्रयोग करना चाहिए और वीडियो के अंत में हम बात करेंगे pahela पानी लगाने से पहले कौन कौन से खरपतवार नाशक दवा डालनी चाहिए। तो किसान भाइयों, सबसे पहले हमें अपनी गेहूं की फसल में pahela पानी 21 से 30 दिन के अंदर लगा देना चाहिए और कुछ दिन बाद हमें गुल्ली डंडा और सभी प्रकार के खरपतवारों के लिए खरपतवार नाशक दवा डालनी चाहिए। इसके अलावा अगर गुल्ली डंडे को 35 से 45 दिन के अंदर कंट्रोल करें तो ये आसानी से कंट्रोल हो जाता है। अगर गुल्ली डंडा बड़ा हो जाए फिर गुल्ली डंडे को मारना बड़ा मुश्किल हो जाता है और गुल्ली डंडे की स्प्रे तभी होगी अगर हमने pahela पानी 21 से 30 दिन के अंदर लगाया हो तो। और अब बात करते हैं कि पानी लगाने के बाद कौन कौन सी दवा डालनी चाहिए। तो पहले नंबर पे आता है आप affinity या नाबूद, जिसमें टेक्निकल है कार्फेंट्राजोन एथाइल 40% DF। इसके साथ जो सिंजेंटा की topik आती है जिसमें टेक्निकल है clodinafop propargyl 15% EC और इसकी मात्रा है 1 पैकेट affinity और 2 पैकेट topik. ये सब 150 से 200 लीटर पानी के लिए है। इसके अलावा अगर पानी कम लगे तो आप affinity की मात्रा कम कर दें। और दूसरे नंबर पे आता है 1 पैकेट topik प्लस 1 sulfosulfuron 75 WG plus 35 ग्राम मैट्री। और तीसरे नंबर पे आता है 2 पैकेट topik और 1 metsulfuron methyl 20 WP। इसके अलावा अगर आपके खेत में खरपतवार बहुत ज़्यादा होते हैं और मरते नहीं हैं तो आप 2 पैकेट topik और 50 ग्राम मैट्री या फिर 1.5 पैक sulfosulfuron 75 WG plus 1 pack affinity ये सब डाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये सब डोज है 150 से 200 लीटर पानी के लिए। अगर आपके खेत में पानी कम लगता है तो आप affinity की मात्रा कम कर सकते हैं, बाकी सब ठीक है। और किसान भाइयों, एक बात हमेशा ध्यान रखें, कोई भी घास मारने वाली दवा का स्प्रे करें तो पानी कम से कम लें। इसके अलावा गेहूं की फसल में खरपतवार नाशक दवा डालें तो घोल बनाने के लिए साफ़ और ताज़े पानी का ही प्रयोग करें। और अगर पानी मिट्टी वाला हो तो दवा अच्छे से नहीं घुलती, मतलब साफ़ और ताज़ा पानी ही लेना है, ना ठंडा पानी लेना है और ना पानी को उबाल के लेना है, क्योंकि ठंडे पानी में ये दवा अच्छे से नहीं घुलती।
इसके अलावा जो भी घोल बनाएं उसे अच्छे से घोल लें और बाद में चाहे एक में डाल दें। और जो जो दवा बोली है वही दो दवा एक साथ मिलाएं और कोई तीसरी दवा एक साथ नहीं मिलानी। और अब बात करते हैं कि मिट्टी में नमी कितनी होनी चाहिए। अगर आपने पानी लगाने से पहले स्प्रे कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, और अगर आप पानी लगाने के बाद स्प्रे कर रहे हैं तो आप ऐसा देख सकते हैं कि स्प्रे करते समय ज़मीन में कीच नहीं होना चाहिए, मतलब पैरों के थोड़े निशान बने, मतलब स्प्रे करते समय खेत में आसानी से चला जा सके। और अब बात करते हैं कि पानी लगाने से पहले कौन कौन सी दवा डालनी चाहिए। तो किसान भाइयों, अगर आप पानी लगाने से पहले खरपतवार नाशक दवा का स्प्रे कर रहे हैं तो 3 दिन बाद, मतलब 72 घंटे बाद पानी लगा सकते हैं। और गुल्ली डंडे की दवा जो पहले लीडर आती थी जिसमें टेक्निकल है sulfosulfuron 75% WG, इसके साथ आप metsulfuron methyl 20% WP, ये दोनों दवा आप पानी लगाने से पहले डाल सकते हैं। इसका बहुत बढ़िया रिजल्ट है। इसके अलावा अगर आपके खेत में गुल्ली डंडे के अलावा अन्य खरपतवार हैं तो आप अगले दिन affinity का स्प्रे करा सकते हैं। मतलब तीनों दवा को एक साथ ना डालें तो आप sulfosulfuron प्लस metsulfuron को एक साथ डाल सकते हैं और affinity को अगले दिन डालें। और अगर आपने तीनों दवा एक साथ डाली तो आपकी गेहूं पीली पड़ जाएगी। तो किसान भाइयों, आप सभी को गेहूं की फसल में खरपतवार नाशक दवा के बारे में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। और किसान भाइयों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।